ChalChitra Abhiyaan की और वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को दबाएं।
बहन जी का शासन खत्म हुआ तब से kanshi ram लबारिश हो गया।
खा जी नहीं पा रहे तो लाइट का बिल कहाँ से दिया जाए। तो बोले थे कि ठीक है विचार होगा। तो सर विचार यही हुआ है कि आज तक कोई विचार हुआ नहीं।
चुनाव वोट लेने के बाद अरे सकल उसके बाद सकल ही नहीं दिखाई देता है।
आते हैं और राउंडिंग मारते हैं, वोट हमको दीजिए, वोट हमको दीजिए, हम ये करेंगे, लेकिन जीत जाने के बाद कोई कार्रवाई कोई नहीं करता है।
गोरखपुर न्यूज़लाइन और ChalChitra Abhiyaan की टीम आज गोरखपुर में है और ये गोरखपुर शहर विधानसभा सीट के अंतर्गत kanshi ram कॉलोनी में हम लोग हैं। यह कॉलोनी जब मायावती जी जब मुख्यमंत्री बनी थी तो उन्होंने गरीबों के लिए हर ज़िले में kanshi ram आवासीय कॉलोनी बनाई थी, जिसमें ज़्यादातर जो गरीब मजदूर हैं, दैनिक मजदूर हैं, और उन लोगों को ये आवास आवंटित किया गया था। और आज हम लोग जहाँ भी इस तरह के कॉलोनियों में जा रहे हैं वहाँ देख रहे हैं कि वहाँ पर बहुत ही दुर्व्यवस्था है, कॉलोनियों की रखरखाव ठीक से नहीं है और जो लोग वहाँ पर रह रहे हैं उनकी भी हालात बहुत ख़राब हैं, खासकर लॉकडाउन के बाद। तो हम लोग बात करते हैं, यहाँ पर मौजूद हैं यहाँ के कॉलोनी के लोग। और जी, और ये ये भी बताना ज़रूरी है कि ये जो विधानसभा है वो गोरखपुर शहर की विधानसभा सीट आती है, जहाँ से इस बार मुख्यमंत्री yogi adityanath खुद चुनाव लड़ रहे हैं। इसके पहले यहाँ पर भाजपा की ही विधायक डॉक्टर राधा मोहन दास अग्रवाल थे। जी जी बताइए,
सर ये तीन सौ बाईस से जब से चुनाव हुआ है और हमारे यहाँ राधा मोहन जी आए, रवि किशन आए, सब लोगों ने आश्वासन दिया। हमारे घर में देखिए बुजुर्ग हैं, ना पेंशन हुआ, रोजगारी नहीं हुआ। आप कॉलोनी में देख लीजिए कि सांप गोजर बिच्छू निकलता है। हम लोग सारे
ये कॉलोनी बताइए कितने लोग आप हैं यहाँ पर?
हमारे यहाँ पे यहाँ पे पंद्रह सौ आवास है
पंद्रह सौ।
जी जी
और लगभग सब परिवार मिला के छः हज़ार लोग हैं।
अच्छा, तो किस तरह के लोग हैं? सब मजदूर लोग?
सब मजदूर गरीब में हैं सर।
मजदूर हैं। हाँ,
यहाँ जान लीजिए कि आज हमारे खाने के लिए मोहताज हैं।
किस तरह का काम लोग करते हैं ये जब बताइए।
जैसे कहीं मजदूरी मिल गया हमारी औरतें, हाँ हाँ, जैसे कोई ड्राइविंग कर लिया, कहीं मिला टेम्पू चला लिया,
नहीं, जैसे ड्राइवर अभी आप मिले थे, एक ड्राइविंग करते हैं। हाँ
मिस्त्री काम कर लिए,
एक मिनट, कोई
हाँ ठीक है, बताइए।
मिस्त्री काम हम करते हैं।
राजगीर कर लिया, कोई जो है जैसे कि राजगीर कर लिया, कहीं कोई बर्तन धोने का काम कर लिया सर।
हम्म,
यही अपना जीवन। कहीं नहीं मिला सर, राशन मिलता नहीं, अंगूठा लगाओ।
और किस किस जात किस जात के लोग ज़्यादा हैं यहाँ?
यहाँ पे जैसे पचास परसेंट जो है मुसलमान और जो है अनुसूचित जात के हैं और पचास परसेंट में अनुसूचित जात के लोग।
तो आप बताइए क्या क्या दिक, आ,
हाँ। हम तो भैया साहब मिस्त्री काम करते हैं, लगता है तो कर लेते हैं, नहीं लगता है तो भाई परेशानी है, पाँच परिवार का खर्च चलाना पड़ता है साहब, उसमें परेशान है।
जी। हम्म। तो जो सरकार की बहुत सारी योजना है उसका कोई लाभ मिल रहा है आप लोग?
हाँ। हमको कोई लाभ नहीं मिला साहब आज तक। हम राशन मिल रहा है साहब हमको,
राशन और ये सब जो है।
अंगूठा लगा नहीं मिला,
हाँ।
ठीक है, बाकी हमको पेंशन नहीं अभी तक मिला। हम गए तो उसके बाद कोई सुनवाई नहीं हो रही है।
और कॉलोनी क्या दशा है घर की? अब तो बहुत खराब हालात है।
और घर घर की दशा तो साहब पूरी सीढ़ा से डूब रहा, कोई सामान धर
धज धज धोज हो गया है।
हाँ हाँ।
धरिए धरिए सामान की तो सामान सीढ़ा से सब खराब हो जा रहा है साहब।
कितने साल हो गए इसको बने मरम्मत हुए इसका?
इसकी मरम्मत अभी तक हुई नहीं किया।
कहाँ बारह साल हो गया साहब, बारह साल हो गया।
बारह साल में कोई मरम्मत नहीं हुआ, जब से बना है तब से वैसी को वैसी है साहब, नहीं हुई।
कर रहे हैं, क्या नाम हुआ?
सर मेरा नाम किशोर गुप्ता है।
हाँ जी, अभी बता रहे थे आप, बताइए।
हाँ, कहना है कि यहाँ सबसे ज़्यादा दिक्कत पानी का है। ठीक है, नीचे वाले फ्लोर पर पानी आ जाता है, सेकेंड वाले फ्लोर पर पानी चढ़ता नहीं, बहुत दिक्कत में हम लोग हैं।
हम्म। तो कैसे करते हैं इंतजाम आप?
ठीक है, अब इसी तरह नीचे से नल उल के से ला के भरते हैं, अपना काम चलाते हैं।
तो इस बारे में कभी कोई विधायक या अधिकारी लोग आए तो उनसे बातचीत हुई?
हैं? हाँ, आए थे, विधायक जी आए थे, उनसे कहा गया, नगर निगम में भी बात किया गया तो वो कहते कि पैसा पास होगा तो बनेगा।
तो उस समस्या जी। अच्छा।
दूसरी व्यवस्था यहाँ लाइट की है। जो लाइट की व्यवस्था पहले सही था, दो हज़ार अठारह उन्नीस से गड़बड़ हो गया।
हम्म। क्या गड़बड़ हुआ?
गड़बड़ ये हुआ कि बिल आ रहा था ढाई सौ, दो सौ, तीन सौ जो भी आ रहा था नियम से भर दिया जा रहा था।
हाँ।
उसके बाद में सीधा बिल फेंक दिया, किसी का एक लाख, किसी का डेढ़ लाख, किसी का दो लाख, किसी के पचहत्तर हज़ार।
समय से बिल आता तो सर हम लोग जमा कर लेते हैं।
अब जो भाई दो हज़ार, पाँच हज़ार, दस हज़ार का काम करने वाले आदमी पचहत्तर हज़ार बिल नहीं ना भरेगा।
हाँ हाँ। हम्म
देखिए सर इसमें
उसके लिए अधिकारी से बात किया गया तो कहते हैं ठीक है डिस्काउंट कर देते हैं, चालीस हज़ार लाओ, पचास हज़ार लाओ, ख़त्म कर देते हैं।
हाँ। तो ये सबके साथ हुआ है सब?
हैं लगभग लगभग
सबके साथ हुआ है।
सबके घर में।
हाँ
लगभग लगभग पच्चीस तीस परसेंट लोग है ऐसा।
हाँ, सबके घर में सब हुआ है।
तो जमा कर पाए आप लोग?
हाँ नहीं जमा करें, कहाँ से जमा करेंगे?
कहाँ जमा जमा कर पाएंगे सर?
तो बिजली कट गई क्या?
हाँ नहीं कटी नहीं है।
समय
हाँ।
तब तो एक हज़ार रुपया महीना की बात हुई तो एक हज़ार महीना अपना डाल के चलाया जा रहा है। दूसरी नाली कब से किसी तरह से पूरी देख सकते हैं, इधर साइड में किनारे
पानी नहीं निकलती है, पानी भर
पानी भर जाता है।
सब पानी भरा हुआ है और पैखाना का पानी बहता नहीं है,
जाता है, एकदम परेशानी है। पैखाना का पानी नहीं बहता है। और जबकि
हाँ।
हाँ लेटरिन का।
नीचे का फ्लोर है उसी घर में पैखाना ढुक जाती है।
हाँ। अच्छा।
मरम्मत नाम का कोई चीज़ हुआ नहीं, कोई पूछने नहीं गया है।
किसको अगर पैखाना सीट कोई बहुत अपना अपना पैसा लगा सीट उठा लिए हैं, वो स्मृति से ये नहीं उठाए हैं, उन्हीं घर में साहब पैखाना भरा हुआ है, तो घर छोड़ के चल दिए हैं।
हम्म हम्म। अच्छा।
क्या करें भाई, उसको पैखाना भरा तो क्या
कितने लोग घर छोड़
तो ये नगर
करेंगे, चले गए।
के चले गए सर?
निगम के लोग आते हैं कुछ सफाई करने?
नहीं, कोई नगर निगम
नहीं आते हैं प्राइवेट में सड़क का साफ
सफाई करते हैं,
प्राइवेट में आते हैं,
करके चले जाते हैं,
सफाई करते हैं,
झाड़ के झाड़ अंदर नहीं जाएंगे,
अंदर नहीं जाते हैं,
सफाई
रोड
अंदर नहीं जाते हैं।
करते हैं। अब जहाँ जाने लायक रहता है वहाँ तक जाते हैं, उनकी कोई गलती नहीं है इसमें।
झाड़ेंगे चले जाएंगे।
अच्छा हाँ हाँ।
जहाँ जाने लायक रहता है वहाँ तक जाते हैं।
और पानी कैसे आता है आप लोग टंकी से?
हैं हाँ, नहीं सप्लाई का पानी ट्यूबवेल चलता है,
आता है किसी में नहीं आता है।
हाँ, लेकिन ऊपर नहीं जाए।
सुबह पाँच बजे से तब सुबह के टाइम में थोड़ा बहुत आ जाता है।
हाँ, आप बताइए, आप बता रहे थे क्या और क्या दिक्कत हो रही है?
दिक्कत सर ये देखिए ट्रांसफार्मर जो है
अच्छा अच्छा, हाँ ये बता
ये दो भैंस भी मर गई है,
रात में एकदम फॉल्ट कर रहा है, कितने जानवर इसके शिकार हो जा रहे हैं।
शिकार हो गए, कई जानवर शिकार हो गए सर।
हाँ हाँ। तो यहाँ तो लगता है कि कोई देख रेख नहीं है न पानी
कोई नहीं सर।
कोई देख रेख नहीं, कुछ नहीं है।
का।
बहन जी का शासन खत्म हुआ, बहन जी का शासन खत्म हुआ तब से kanshi ram लबारिश हो गया।
हाँ हाँ। उस समय देख रेख ठीक थी यहाँ।
तब तो बढ़िया, तो जीडीए के लोग अधिकारी लोग दौड़ते थे, और जहाँ इनकी सरकार गिरी उसके बाद कोई नहीं आता है। मैं खुद वो दीवान जी का था, हमारे पास मीडिया का पूरा वो है, फोटो है। मैं गया जीडी में एप्लीकेशन और टिकट लगा के दिया, कहें ये शासन से पैसे में नहीं है, छत गिर गया है।
हम्म हम्म। ये सरकार तो कहती है कि बड़ा काम किए हैं दलितों के लिए, गरीबों के लिए।
कोई सरकार नहीं, सरकार बता रहे हैं सर बहन जी का नहीं है, ये लोग कोई सरकार काम ही नहीं कर रही है।
क्या काम धाम जो रोज काम जो मिलता था बहुत सारे लोगों का कोरोना में छोड़ गया।
सर काम कहाँ मिल रहा है, अब कहाँ मिला था?
हाँ आइए आप।
चार दिन किया, चार दिन के बाद बढ़ जाया जा रहा है।
हाँ क्या करते हैं आप?
हाँ हाँ,
इस समय काम कहाँ मिल रहा है? इस समय कहूँ मिल गया तो कर लिए हैं।
अरे भाई क्या करते हैं बड़ा?
इस समय रोजगारी कर रहे हैं, थोड़ा बहुत सब्जी उब्जी बेचते हैं।
सब्जी तो क्या चुनाव में लोग आ रहे हैं वोट मांगने के लिए?
जी वोट मांगने तो आते हैं सर,
सारे लोग आ रहे हैं,
हाँ
लेकिन इसका ख्याल कोई नहीं रखता है।
कोई ख्याल नहीं था। चुनाव वोट लेने के बाद अरे शकल उसके बाद शकल ही नहीं दिखाई देता है।
आते हैं और राउंडिंग मारते हैं, वोट हमको दीजिए, वोट हमको दीजिए, हम ये करेंगे, लेकिन जीत जाने के बाद कोई कार्रवाई कोई नहीं करता है, भूल जाता है kanshi ram को।
हाँ
आखिर क्यों ऐसा होता है?
ठीक,
ठीक है, वहाँ चलते हैं, बात करते हैं।
ठीक है, बस।
हाँ बताइए क्या?
सर हमारा कोई न्यूज़ ना लीजिए आप, हमारी पर्सनल प्रॉब्लम यहाँ पे ये है।
हाँ हाँ
देखिए हर समय हर लोगों को जो जो सुविधा दिया गया वो तो मिला है, ऐसी बात नहीं है।
हाँ
सुविधे में सर जो मिला है मिला है, जो सबको मिला है सबको मिला है।
सुविधा में कोई प्रॉब्लम नहीं हुआ है, हर आदमी उसका लाभ उठाया है।
हाँ
और उसके मेन प्रॉब्लम सर हम लोग का ये है कि नाली और लैट्रिन का चैम्बर एक हो गया है, जिसकी वजह से हम लोग नीचे रहने वाले जो हैं वो लैट्रिन का पानी सीधे कमरे में आ रहा है।
हम्म हम्म
तो मेन प्रॉब्लम हम लोग का ये है। अभी जैसे ही बरसात चालू हो जाएगा तो फिर दिक्कत ये पैदा होगा कि वो लैट्रिन के रास्ते लैट्रिन के रास्ते वो रूम में पानी आ जाएगा।
हम्म।
तो सर प्लीज़ इसका ध्यान दिया जाए कि ये नाली और लैट्रिन का जो चैम्बर एक हुआ है उस पर नहीं सर, हम लोग बहुत जगह गए, बातचीत की है तो वो लोग बोले कोई फंड ही नहीं है तो हम क्या आपका हेल्प करें, मतलब कोई कोई फंड है नहीं।
ये लोग अधिकारी लोग और ये कर्मचारी आते हैं, इसके लिए कोई कहते हैं कोई फंड नहीं है।
अभी देखिए नाली हमारे वहाँ बन रही है, रिपेयरिंग का काम हो रहा है, क्योंकि वो रिपेयरिंग से ज़्यादा ज़रूरी है नाली का जो कचरा निकलवाना, नाली का ऊंचा करवाना और लैट्रिन का पानी की बहने का वो समस्या का समाधान करना।
हाँ हाँ। कमरों के कमरों के तो अंदर के हालात भी बहुत खराब।
बहुत बद से बदतर जो हालत बाहर है सर वही हालत घर के अंदर भी है।
हाँ। तो इस चुनाव में आप लोग इस मुद्दे को उठा रहे हैं कि कोई आ रहा है तो?
उठाया तो जा रहा है, जितनी भी पार्टियां आ रही हैं सबके सामने यही प्रस्ताव रखा जा रहा है, तो हर लोग यही बोल रहे हैं कि इस बार हमको जितवाइए, उसके बाद से देखिए मैं ये कर दूंगा, मैं वो कर दूंगा। कर दे सरकार कोई तब तो।
हाँ, सारे लोग ऐसे कह के जाते हैं सर,
हाँ हाँ, लेकिन हुआ नहीं आप लोग।
कहने के लिए आश्वासन तो बहुतों दिया, क्या पिछली बार चुनाव नहीं हुआ था?
कोई नहीं हुआ सर। हाँ
इसके पहले भी तो चुनाव हुआ था, लोग जीते तो क्या किए उस पाँच साल में?
विधायक जी नहीं आते हैं क्या इधर?
दिखाई दिया सर।
नहीं सर, एक बार आए थे
एक बार आए थे चौराहा से वापस
हाँ,
और उसके बाद नहीं आए।
चले गए थे, वहीं पे बोले वहीं से
तो अब तो
राधा मोहन
वापस चले गए।
मुख्यमंत्री जी खुद लड़ रहे हैं तो क्या होगा?
आए, वो भी चले गए, वो भी चले गए।
<laughs> सर अब तो ये जनता का ही विचार, हम सबका विचार होगा, देखा
मुख्यमंत्री जी तो खुद लड़ रहे हैं।
तो मुख्यमंत्री जी सर जो है
जाएगा जो
हाँ हाँ
राधा मोहन खड़ा किए हैं ना। राधा मोहन जी आए एक बार तो लॉकडाउन वही पूरी बंटवाए, सारा स्टेट से बनवा कर सारा स्टेट पूरी बनवाए और वहीं पे बंटवा के पुलिया से वहीं चले गए सर।
हाँ हाँ। और कोई मुख्यमंत्री जी कभी आए हैं इस कॉलोनी में?
कभी भी मुख्यमंत्री ना
नहीं, मुख्यमंत्री जब
हाँ
प्रधानमंत्री कोई नहीं आया सर।
ओपनिंग चिड़ियाघर का ओपनिंग हुआ था
हाँ,
हाँ, तो वहाँ ना आए थे, यहाँ नहीं।
उसमें वो आए थे। इस आवास, हाँ, इस आवास, इस आवास के लिए कभी नहीं आए।
आवास में हमारे नहीं आए ना,
वो बारह साल हो गया, यहाँ के सांसद भी रहे हैं, फिर मुख्यमंत्री रह गए हैं,
नहीं, नहीं सर, नहीं, मुख्यमंत्री जी नहीं आए, कभी नहीं आए,
कभी भी हमारे यहाँ
कभी नहीं आए।
कभी नहीं महाराज
योगी महाराज जी नहीं आए सर।
आप लोग कभी गए उनसे मिलने के लिए, यहाँ का हाल बताने के लिए?
जी।
बहुत लोग हम लोग ज्ञापन दिया गया, हमारे बिजली का समस्या
हाँ सर, हम लोग का
हाँ हाँ हाँ,
है। हाँ,
मेन मुद्दा हम लोग पर्सनल मिलने के लिए गए थे बिजली के मुद्दे मुद्दा को लेकर के, तो जिस पे वो एप्लीकेशन वगैरह दिलाया गया था, बहुत लोगों का वो साइन करवा करवा करके किसको माफ़ किया जाए, हम लोग खा जी नहीं पा रहे तो लाइट का बिल कहाँ से दिया जाए।
अच्छा, हाँ हाँ हाँ।
तो बोले थे कि ठीक है विचार होगा, तो सर विचार यही हुआ है कि आज तक कोई विचार हुआ नहीं।
तो बताइए क्या रहेगा इस चुनाव में?
इस चुनाव में ही कि हमारे लोग जो काशी राम आवासीय योजना से लोग जुड़े हुए हैं, तो सारे लोग जो प्रत्याशी हमेशा आकर धोखाधड़ी वाला काम किए हैं। रवि किशन भैया आए जो है भी धोखाधड़ी वाला काम किए, राधा मोहन साहब आए तो भी धोखा भैया वोट लेके गए, हमारे मंदिर में टाइल्स लगवा देंगे, ये करवा देंगे, वो करवा देंगे।
हम्म
और ये प्रभारी साहब आए थे परसों जो है, बहुजन समाज पार्टी के प्रभारी साहब आए थे, कहे हम ये कर देंगे, मकान नहीं मकान उनको दिला देंगे, हर चीज़ कर देंगे।
हम्म
सर ये तो विश्वास हमारा तो उड़ गया है सब लोगों का।
हम्म।
आज बारह साल से हम लोग जिल्लत की ज़िंदगी जी रहे हैं, रोजगार नहीं है, हम लोग पेट भरी वो नहीं कर पा रहे हैं। तो हम किसको वोट दें, किसको ना वोट दें? हम वोटर लिस्ट में हैं सब जी, बताइए सर हम किसको वोट दें?
तो हम लोग यहाँ थे, kanshi ram colony के लोगों से बातचीत कर रहे थे और यहाँ के लोगों का सबसे बड़ा दुख ये है कि यहाँ पर चाहे वो विधायक हों या मंत्री हों या मुख्यमंत्री हों, मुख्यमंत्री का शहर भी है और ख़ुद भी चुनाव लड़ रहे हैं, लेकिन कभी इस कॉलोनी में यहाँ पर देखने और झांकने भी नहीं आए। और यहाँ पर बिजली, पानी, पीने के पानी से लेके सफाई व्यवस्था बहुत ख़राब है। चारों तरफ नालियाँ बजबजा रही हैं, बरसात में पानी लोगों के घरों में घुस जाता है और रोज़गार की समस्या से सभी लोग, खासकर जो कोरोना लॉकडाउन के बाद से जूझ रहे हैं, उनको काम नहीं मिल रहा है। कुछ लोगों ने बताया कि उनको राशन ज़रूर मिल रहा है, लेकिन वो उनकी ज़िंदगी के लिए पर्याप्त नहीं है जितनी उनकी मदद की ज़रूरत है। जी जी, ये देखिए दिखा रहे हैं कि ये बिजली का बिल जो है सभी लोगों को, इनका बिजली के बिल जो है सड़सठ हज़ार आठ सौ अठहत्तर रुपये का आया है सुदामा देवी के नाम से।
सुदामा देवी का।
इसी तरह से कॉलोनी में जो पंद्रह सौ घर हैं सबका बिल इसी तरह का, किसी का चालीस हज़ार, किसी का पचास हज़ार आया हुआ है। और और ये पिछले कई सालों से दौड़ रहे हैं इसको ठीक कराने के लिए, लेकिन अभी तक ये ठीक नहीं हो पाया है और लोग परेशान हैं कि किसी दिन इसके वजह से बिजली भी इनके घरों की गुल हो सकती है, तब उनके लिए काफ़ी कठिनाई होगी।
किसी का पाँच लाख आया है।
तो हम लोग और भी गोरखपुर शहर में और दूसरे विधानसभाओं में जाते रहेंगे, जुड़ते रहे, जुड़े रहिए गोरखपुर न्यूज़लाइन और ChalChitra Abhiyaan से।